Hi I am Rahul from Just Tutors और आज हम लीनियर इक्वेशन वन वेरिएबल के बारे में पढ़ेंगे। ये हमारा आज का ऑब्जेक्टिव है जो कि कहता है इस वीडियो में हम इक्वेशंस को सिंप्लीफाई करना सीखेंगे। सो, शुरुआत करने के लिए सबसे पहले एक वार्म अप क्वेश्चन हम यहाँ पे ट्राई करेंगे। क्वेश्चन कहता है is w equals three a solution to this equation? कि यहाँ पे w equals three क्या इस इक्वेशन का सोल्यूशन होगा या नहीं होगा। आइए हम ये जानने के लिए w की जगह थ्री की वैल्यू पुट करके देखते हैं। सो, हमारा ये हो जाएगा 79 equals to 102 over three. So हम अगर 102 ओवर थ्री को सॉल्व कर देंगे तो हमारे पास आता है 79 इक्वल्स टू 34। जैसे कि हम यहाँ पे देख सकते हैं 79 34 के इक्वल नहीं है तो जो w equals three है इस इक्वेशन का सोल्यूशन नहीं होगा। यहाँ पे अब हम सीखेंगे सिंप्लीफाइंग इक्वेशंस एक एग्जाम्पल की मदद से। जैसे कि एग्जाम्पल कहता है फॉर सॉल्व फॉर x, हमें ये इक्वेशन x के लिए सॉल्व करनी है। सो, जैसे कि हम यहाँ पे देख सकते हैं जो ये इक्वेशन है एक लीनियर इक्वेशन नहीं है लेफ्ट हैंड साइड पे। सो, हम सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड और right hand side of the equation में टू एक्स प्लस थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे। सो, हम इस इक्वेशन में अगर left hand side and right hand side दोनों मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास इक्वेशन जो मिलती है वो है x plus one over two x plus three, two x plus three, three over eight, two x plus three. So two x plus three से टू एक्स प्लस थ्री कट जाएगा तो हमारे पास बचेगा x plus one equals three over eight, two x plus three. जैसे कि हम यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पे नीचे एट है डिनोमिनेटर में। तो अब हमारा अगला स्टेप जो होगा हम left hand side and right hand side दोनों जगह एट से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास जो है इक्वेशन आएगी eight x plus one equals three two x plus three. हम इसे सॉल्व करेंगे तो हमारे पास इक्वेशन आएगी eight x plus eight equals six x plus nine. अब यहाँ पे अगर हम लाइक टर्म सेपरेट करके सॉल्व करें तो हमें जो हमारे पास बचेगा टू एक्स इक्वल्स वन। अब यहाँ पे जैसे कि हमें पता है लेफ्ट हैंड साइड में टू बचा है हमारे पास, तो हम left hand side and right hand side दोनों जगह टू से डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास x की जो वैल्यू आएगी वो हाफ आ जाएगी। ये हमारे दो प्रैक्टिस क्वेश्चंस हैं, आप ये वीडियो पॉज करके ट्राई कर सकते हैं और इनके आंसर्स यहाँ से चेक कर सकते हैं। Thank you for watching the video. For more you can log in to Just Tutors dot com.